तो आज किस वीडियो में हम टाइप कंवर्जन को देखेंगे कि हम एक डिटा टाइप से दूसरी डिटा टाइप में किस तरह से एक वैडियेबल को या कनवर्ट कर सकते हैं तो हमारे पास फूर्ट में टाइप कंवर्जन के एक प्रिमिटिव डिटा टाइप टू प्रिमिटिव डिटा टाइप सेकेंड में हमारे पास प्रिमिटिव डिटा टाइप टू क्लास टाइप फिर क्लास टाइप और फिर वन क्लास टाइप टू अनदर क्लास टाइप तो हैं मेरे पास integer, character, float, double वगएरा यह हमारे पास primitive data types होती हैं तो अगर हम integer से किसी float में convert करेंगे या float में किसी integer में convert करेंगे तो यह primitive data type to primitive data type conversion हो जाएगी लेकिन अगर हम कोई अपनी class बनाएंगे और integer से उसमें convert करेंगे तो यह second method है हमारे पास second type और अगर किसी class के object को हम integer या float या character या double में convert करें तो यह हमारे पास third case बनता है और fourth case हमारे पास जो है वो उसमें हम अपनी ही दोनों classes बनाएं और एक class से दूसरे class में convert करें objects को तो वो हमारे पास fourth type of conversion है तो सबसे पहले हम देख लेते हैं primitive type to primitive type conversion तो अगर मैं एक integer type का variable लेता हूं x उसके अंदर value देता हूं 4 और float type का variable लेता हूं y उसको फिर assign करवा देता हूं x तो यह automatic type conversion है मुझे कुछ भी करने की ज़रुत नहीं है यह compiler automatically x को जो है वो float बना देगा यानि इसको 4.0 कर देगा फिर अगर मैं float type का variable लेता हूं x उसको 4.5 value देता हूं एक integer type का y variable लेता हूं और y को मैं x assign करवाता हूं तो यह भी automatic type conversion हो जाएगी जहां पर भी y में 4 store हो जाएगा और .5 जो है वो data loss हो जाएगा हमारा type conversion हम करेंगे मिरे पास एक class complex type की उसका एक object है मिरे पास c1 मैं एक integer type का variable मिनाता हूं x उसके अंदर value देता हूं 4 अब मैं इस x को store करवाना चाहरा हूं c1 के अंदर तो यह यह मैं primitive type से class type के अंदर conversion कर रहा हूं तो यहां पर यह error देगा मुझे क्योंकि मिरे पास अभी कोई भी ऐसा mechanism नहीं है जिससे मैं इसको convert करवा सकूँ तो primitive type से class type conversion जब आपने करनी होती है तो आप constructor का use करते हैं यह किस तरह से करते हैं यह मैं आपको इसका program बना के दिखाता हूं तो यहां पर आप देख सकते हैं मिरे पास एक complex की class है जिसके अंदर एक real variable है और एक integer variable है जिसके अंदर एक real part है और एक imaginary part है और दोनों यह integer type के हैं मेरे पास एक default constructor है जिसके अंदर मैं यह 00 initialize करवा देता हूं इनको default constructor इसलिए है क्योंकि मैं पहले object बनाऊंगा और फिर उसके बाद उसको मैंने primitive data type से इसके अंदर convert करना है तो वो बाद मैंने values assign करनी है उससे पहले मैंने इनको दोनों को 0 रखना है फिर मैं एक मेरे पास display का function है और main function के अंदर आके मैं एक c1 बनाता हूं एक integer बनाता हूं variable x जिसके अंदर 5 store कराता हूं और इस x को फिर store कराता हूं c1 के अंदर और आकिर मैं c1 को display कर लेता हूं तो अब मेरे पास यह जो step है इस पर error आता अगर मैंने यह constructor ना बनाया होता तो इस case में आपने यह constructor बनाना है जिसके अंदर आपने एक integer x लिखा हूँ है और यह x जो है वो real part में store होता है तो इस तरह से आप यह integer data type को complex data type में यह class की data type में convert कर सकते हैं इस तरह का आपने एक constructor बनाना है तो यहां पर एक और बात का आपने ध्यान रखना है कि यह जो assignment operator है यहां पर आपके पास इसको overload नहीं होना चाहिए अगर यह overload होगा तो यहां पर हमारे पस issues create हो जाएंगे तो यह c1 is equal to x मेंने कर दी है अब मैं इसको जब run करूँगा तो यह x जो है वो store हो जागा real part में c1 के तो यह देख सकते हैं मैं इसको display इस तरह करता हूँ कि real part, imaginary part तो यहां पर imaginary part 0 है लेकिन real part में x की value store हो चुकी है तो इस तरह से आप किसी primitive data type से class की data type के अंदर conversion कर सकते हैं तो अब मैं देख लेता हूँ कि आप class की type को primitive data type में किस तरह से convert कर सकते हैं तो अब मेरे पस complex class का एक object था c1 उसके अंदर 3 store था real part में और imaginary part में 4 store था मैंने एक integer type का variable बिनाया एक्स अब इस x के अंदर मैं c1 store करवाना चाता हूँ तो यहां पर अगर मैं यह काम करूँगा तो error आएगा अब इसके लिए मुझे किस चीज़ की जरूरत है तो class type to primitive data type conversion can be implemented through casting operator तो इसके लिए आपको casting operator overload करना पड़ेगा यह भी एक operator overloading की type है तो इसके जरीये से फिर आपने यहां पर class type को primitive data type में convert करना है तो यहां पर आप क्या करेंगे सबसे पहले operator का keyword लिखेंगे फिर primitive data type जिसमें आपने convert करना है class की type से और यह आपने एक member function मनाना है class के अंदर तो यहां पर मैंने operator का keyword और primitive data type में मैं इस case में integer लिखूँगा और फिर return करवाना है आपने कोई integer data member उस class का या आप उनको multiply करके या divide करके किसी भी तरह आपने अंदर जो भी implementation करनी है वो आपके उपर है मैं इस case में क्या करूँगा real part जो है वो return करवाँगा तो मैं यहां पर लिखूँगा operator primitive data type की जगा में लिखूँगा integer और उसके बाद यहां पर करूँगा return real तो मेरे पास real return होके x में store हो जागा तो मेरे पास x में 3 आ जागा तो इस तरह मैं class type से primitive data type में किसी भी object को convert कर सकता हूँ अब मैं आपको इसका program दिखा तो अब यहां पर मेरे पास वही complex क्लास है लेकिन अब मेरे पास यहां पर constructor जो है इसके अंदर मैं values ले रहा हूँ ताके मैं उसको initialize करवा सकूँ और मेरे पास display का function है main function में मैं आता हूँ मैंने एक c1 का object बनाया और एक integer x variable बनाया अब इस x variable के अंदर मैं class type का object store करवा रहा हूँ और उसके बाद इस x को display करवा रहा हूँ तो अगर मेरे पास यह operator overload नहीं हुआ होता है यहां पर casting operator तो यह मेरे पास error आता तो अब मैंने casting operator overload किया तो मैंने operator का keyword लिखा उसके बाद वो type लिखी जिसके अंदर मैंने convert करना है वो integer थी उसके बाद मैंने real जो part था उसको return करवा दिया तो वो integer type का है तो इस वज़ा से कोई error नहीं आया तो यहां पर आपने एक चीज़ का दियान रखना है कि जो चीज़ आप return करवाएंगे वो यहां पर यह जो type आपने लिखी है वो उसकी और इसकी type सेम होनी चाहिए तो real और integer यह दोनों same type के हैं तो इस वज़ा से यहां पर कोई error नहीं आया अब x के अंदर मेरे पास यह 4 store हो चुका होगा जो के real part में था मेरे पास मैं इसको आपको run करके दिखाता हूँ तो आप देख सकते हैं x is equal to 4 print हो चुका है तो अब मेरे पास यहां पर एक product की class है जिसका एक object है मेरे पास p1 उसके अंदर 3 और 4 values store है फिर मेरे पास एक item class का object है i1 अब मैं i1 के अंदर p1 store करवाना चाहरा हूँ यहनि p1 class का object मैं convert करवाना चाहरा हूँ i1 के class के object के अंदर तो यहां पर मेरे पास यह error आएगा क्योंकि मेरे पास अभी कुछ भी ऐसा mechanism नहीं है जिसके जरीए से मैं इनको convert कर सकूँ तो इस case में आप दोनो mechanism use कर सकते हैं जो भी हमने देखे एक constructor के जरीए भी आप कर सकते हैं और casting operator के जरीए से भी कर सकते हैं तो मैं one by one आपको दोनों methods आपको दिखाता हूँ तो यहां पर आप देख सकते हैं कि आपने P1 को convert करवाना है I1 के अंदर तो constructor आपको चाहिए होगा I1 का और अगर आपने type casting operator के जरीए से करवाना है तो वो आपको P1 के अंदर चाहिए होगा casting operator तो मैं पहले आपको constructor बना कर दिखाता हूँ I1 के अंदर तो उसके लिए मैंने सबसे पहले यहां पर product की class बनाई है जिसके अंदर एक integer A है और एक integer B है product का मेरे पास constructor है ताकि इसकी values मैं set कर सकूँ उसके बाद मेरे पास get A और get B के functions हैं यह क्यों है यह मैं आपको भी बताता हूँ मेरे पास item class है उसके अंदर दो integers है X और Y इधर मेरे पास default constructor है क्योंकि मैंने उसको पहले default values assign करवाने के बाद फिर P1 उसके अंदर convert करवाने है अब मेरे पास set data का function है यह क्यों मैंने बनाया है यह मुझे चाहिए होगा जब मैंने casting operator के जरीए से इसको use करना है तो अभी के लिए आप इसको skip कर सकते हैं कि यह set data का function अभी नहीं चाहिए फिर मेरे पास यहाँ पर constructor है item के अंदर जिसके अंदर मैं product का object लेता हूँ P और X और Y के अंदर उसके variables store करवा देता हूँ तो अकर मैं X is equal to P.A करता और Y is equal to P.B करता तो यहाँ पर मेरे पास errors आते क्योंकि यह दोनो private data members है और इनको मैं class के बाहर access नहीं कर सकता तो इस वज़ा से मैंने यहाँ पर get A और get B के functions बनाए ताकर यह मुझे A और B की values return करवा है और वो मैं X के अंदर और Y के अंदर store करवा सकूँ फिर मेरे पास display का function है जो X और Y को display करता है main function के अंदर मैं आता हूँ product P1 एक object बनाता हूँ उसके अंदर 3 और 4 values देता हूँ एक item का object बनाता हूँ यहाँ पर default constructor call हुआ 00 values store हूई फिर I1 के अंदर मैंने P1 जब store करवाया या convert करवाया तो मेरे पास P1 का 3 इसके X में आ गया और P1 का जो 4 था वो इसके Y में आ गया मैंने इन दोनों को display करवाया मैं आपको run करके दिखा देता हूँ तो यहाँ पर आप देख सकते हैं X के अंदर 3 आ चुका है और Y के अंदर 4 आ चुका है तो अब मैं देख लेता हूँ कि अगर मैंने operator के जरीए से casting operator के जरीए से इसको convert करवाना है तो उसके लिए मुझे यहाँ पर इसको मैं comment किया वा था मैं इसको हटा देता हूँ और मेरे पास जो यह constructor था इसको मैं comment कर देता हूँ तो यह मैंने यहाँ पर comment कर दिया अब आप देख सकते हैं कि यह मेरे पास एक error देगा वो error क्या देगा कि item का temporary object मैं यहाँ पर बना रहा हूँ लेकिन item अभी तक जो है वो defined ही नहीं है class और फिर मैं set data का function यूज़ कर रहा हूँ वो भी मेरे पास defined नहीं है तो इस case में मुझे क्या करना पड़ेगा कि यह जो class मैंने नीचे define की है अब इसको मुझे product की class से पहले define करना पड़ेगा तो मैं इसको यहां से cut कर लेता हूँ और यहां पर इसको paste कर देता हूँ अब यह मेरे पास कोई error नहीं देगा यहां पर क्या हो रहा है कि product की glass के अंदर मेरे पास एक operator है जो के casting operator है यह item के अंदर convert करता है चीजों को item का मैं एक temporary object बनाता हूँ और उसका set function call करता हूँ मैं यहां पर constructor वहां पर बना के constructor भी call कर सकता था लेगन यहां पर मैं set value का function यूज कर ओँ आप constructor भी यूज कर सकते हैं तो यहां पर मैंने a और b values इसको pass की है जो के इसके x और y में store हो गई है अब मैंने इसको return करवा दिया temporary object को तो यह left hand side पर में पास i1 जो था उसके अंदर अब एक temporary object store हो गया है तो उसकी values उदर copy हो चुकी है copying instructor by default call हुआ है यहां पर pointers नहीं है तो इस विज़ा से मुझे उसको overload करने की बज़रत नहीं है तो यह में पास values copy हो चुकी है जो item का i1 आपने main function के अंदर बनाया है यह जो p1 है यहां पर यह return करेगा मेरे पास temporary और temporary जो है वो item का object है तो इस विज़ासे वो easily i1 के अंदर copy हो सकता है उसके बाद मैं इसको display करूँगा तो मेरे पास यहां पर भी 3 और 4 print हो जाएगा तो आप देख सकते हैं इस case में भी x is equal to 3 और y is equal to 4 मेरे पास print हो गया तो इस तरह से आप किसी भी data type से किसी दूसरी data type में अराम से conversion कर सकते हैं casting operator और constructors को use करते हुए तो मिलते हैं आप से किसी next वीडियो में तब तक के लिए Allah आफिस